हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में Sanskrit education teacher grade second exam 2018 के mathematics के पेपर में पूछे गए पेडागॉजी के क्वेश्चंस ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए गए हैं। फ्रेंड्स, ये पेपर rpsc ने 2019 में कंडक्ट करवाया था। फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा घटक गणित शिक्षण के कौशल उद्देश्य से संबंधित नहीं है? गणना करना, ज्यामिति की आकृतियां एवं लेखाचित्र खींचना, सारणी एवं चार्ट को पढ़ना एवं खींचना या बनाना, निष्कर्षों की पुष्टि करना। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुदेशनात्मक उद्देश्यों के निर्धारण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है? विद्यार्थियों का स्तर, विद्यार्थियों का मनोविज्ञान, कक्षा कक्ष का आकार, शिक्षण अधिगम स्थितियां। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा आगमन विधि के सोपानों का सही क्रम है? आगमन विधि के सोपानों का क्रम होता है specific example, observation, generalisation, testing. Fourth option, विशिष्ट उदाहरण, निरीक्षण, सामान्यीकरण, परीक्षण। ये सेम क्वेश्चन 2016 के mathematics के पेपर में भी पूछा गया था, लेकिन ऑप्शंस में फॉल्ट होने की वजह से उसको डिलीट कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रयोगशाला विधि से संबंधित नहीं है? स्थूल से सूक्ष्म की ओर, अनिश्चित से निश्चित की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, करो और सीखो। प्रयोगशाला विधि में हम निश्चित से अनिश्चित की ओर बढ़ते हैं। सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ऐसी अध्ययन की विधि जिसमें विद्यार्थी किसी अध्यापक की देखरेख में व्यक्तिगत रूप से अथवा समूह में रहकर कार्य या अध्ययन करते हैं। इस दौरान वे नियमित रूप से अध्यापक से निर्देशन प्राप्त करते हैं एवं उन्हें अपनी प्रगति से अवगत कराते हैं, कहलाता है। यह है सुपरवाइज्ड स्टडी मेथड, पर्यवेक्षित अध्ययन विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा व्यक्तित्व गुण गणित के अध्ययन से विकसित नहीं हो सकता? समस्या समाधान, रटने में विश्वास, अमूर्त चिंतन, तार्किक चिंतन। सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित में मौखिक कार्य की विशेषता नहीं है? यह शुद्धता, सटीकता एवं यथार्थता विकसित करता है। यह विवेक को बढ़ाता है तथा बुद्धि को तेज करता है। गलती होने की स्थिति में मानसिक निरस्तीकरण कठिन होता है। यह एक अच्छा मानसिक अभ्यास है। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्यक्रम गणित शिक्षक के लिए सर्वाधिक उपयोगी होगा जो शिक्षण के सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक पक्ष का समग्र चित्र समझा सके? दूरस्थ शिक्षा तंत्र, शैक्षिक प्रणाली एवं समाज, शिक्षण के सिद्धांत एवं दर्शन, शैक्षिक प्रशासन। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ऐसा परीक्षण जो विद्यार्थी की विषय संबंधी कौशलों की प्रवीणता का स्तर एवं विषय संबंधी आधारभूत संकल्पनाएं, प्रक्रियाएं तथा सामान्य ज्ञान की संप्राप्ति का मापन करता है, कहलाता है। बच्चे की अचीवमेंट का मापन हो रहा है तो ये अचीवमेंट टेस्ट होगा, संप्राप्ति परीक्षण।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित के निबंधात्मक प्रकार के प्रश्न का उदाहरण है? त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ होता है। दो ऑप्शन है 170 डिग्री या 180 डिग्री। प्रतिच्छेदी वृत्त सहकेंद्रीय वृत्त होते हैं। यह कथन सत्य है या असत्य? एक त्रिभुज में कितनी भुजाएँ होती हैं? ये तीनों ही वस्तुनिष्ठ और अति लघुत्तरात्मक प्रकार के प्रश्न हैं। सरल रेखा को परिभाषित कीजिए और इस परिभाषा से यह सिद्ध कीजिए कि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को एक साथ ले लिया जाए तो वह तीसरी भुजा से बड़ी होती है। ये निबंधात्मक प्रकार का प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोजेक्ट एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है जिसे पूरे मन से सामाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है। प्रोजेक्ट की यह परिभाषा दी थी। प्रोजेक्ट की यह परिभाषा प्रोजेक्ट विधि के जनक किलपैट्रिक ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित क्लब का उद्देश्य नहीं है? यह विद्यार्थियों में गणितीय अभिव्यक्ति का आरंभ एवं विकास करता है। गणित क्लब विद्यार्थियों में विषय के प्रति रुचि जागृत करने का माध्यम हो सकता है। विद्यार्थियों को मनोरंजनात्मक गणित के अवसर मिलते हैं। यह केवल प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को बाह्य विशेषज्ञों को सुनने के अवसर प्रदान करता है। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित में प्रतिभाशाली विद्यार्थियों की विशेषता को नहीं दर्शाता है? नए विचारों को शीघ्रता से समझना, कार्य को तार्किक रूप से एवं सही ढंग से करना, अपने तरीके को न्यायसंगत ठहराने को कहा जाए तब न्यून संप्रेषण कौशल दर्शाना, क्या होगा यदि प्रकार से प्रश्न पूछने पर जिज्ञासा दर्शाना। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प गणित में सृजनात्मकता दर्शाने वाले विद्यार्थियों की एक विशेषता नहीं है? नए ज्ञान के निर्माण में समझ, अनुभव, कल्पना शक्ति तथा तर्क का समावेश करना, अप्रचलित समस्याओं के नए समाधान निर्मित करने में वर्तमान गणितीय ज्ञान का उपयोग करना, सवालों को उठाना और युक्तियुक्त तर्कों को विकसित करना, गणितीय समस्याओं को सामान्य तरीके से हल करना। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परीक्षण जिस गुण के मापन के लिए वह बना है वह उसी गुण की माप करता है। परीक्षण की उस कसौटी को कहा जाता है। परीक्षण की इस कसौटी को वैलिडिटी या वैधता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, mathematics या mathematics अभिक्रमित अनुदेशन प्रणाली के प्रवर्तक थे। Second option T F Gilbert. Next question, बहुसंवेदी अनुदेशन के लिए श्रव्य दृश्य सामग्री पर आधारित अनुभव शंकु के प्रतिपादक थे। अनुभव शंकु के प्रतिपादक एडगर डेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ऐसी पाठ्य योजना उपागम जो गणित शिक्षण संबंधी कौशलों के विकास एवं व्यवहार में परिमार्जन हेतु पांच से दस मिनट की अवधि का पांच से सात छात्राध्यापकों के समक्ष प्रस्तुत करने के लिए बनाया जाता है, कहलाता है। ये उपागम सूक्ष्म शिक्षण उपागम कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा अनुदेशनात्मक उद्देश्य लेखन का उपागम नहीं है? रॉबर्ट मैगर उपागम, रॉबर्ट मिलर उपागम, आरसीईएम उपागम, एनआईपीडी उपागम। Fourth option.
लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित में खुले प्रश्न का उदाहरण है? दस के गुणनखंड क्या होंगे? एक आयत जिसकी भुजाएं क्रमशः बीस सेमी एवं दस सेमी है का परिमाप क्या होगा? छह संख्याओं का ऐसा समुच्चय बताओ जिसकी माध्यिका चार हो। त्रिभुज के अंतःकोणों को जोड़ दिया जाए तो क्या परिणाम प्राप्त होगा? खुला प्रश्न यानी जिसका एक ही फिक्स उत्तर नहीं होता है, एक से अधिक उत्तर संभव होते हैं। दस के गुणनखंड चाहे कोई भी करेगा फिक्स होंगे। 20 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर भुजाओं वाले आयत का परिमाप चाहे कोई भी ज्ञात करेगा, आंसर 60 सेंटीमीटर ही मिलेगा। त्रिभुज के अंतःकोणों का योग चाहे दुनिया के किसी भी कोने में बैठा कोई भी स्टूडेंट करेगा तो उसको 180 डिग्री मिलेगा। लेकिन छह संख्याओं का ऐसा समुच्चय जिसकी माध्यिका चार हो, तो इसके लिए हो सकता है आप संख्याएं कुछ अलग लो और मैं संख्याएं कुछ और ले लूं, तो थर्ड ऑप्शन। सो फ्रेंड्स, ये थे maths pedagogy के क्वेश्चंस जो कि हमने ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and all the best.